हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Neelam's tips and blog पर। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ साबूदाना पापड़ बनाने की बहुत ही बेहतरीन सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, और जिससे आप झटपट से साबूदाना के ढेरों पापड़ बना सकते हो। और साइज़ में ये फूलने के बाद, फ्राई करने के बाद तीन गुना ज़्यादा साइज़ में बड़े बड़े हो जाते हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो इसको मैं प्लास्टिक के ढक्कन में और स्टील के कुछ प्लेट्स हैं उसमें मैं बनाऊँगी। तो पूरा प्रोसेस देखिएगा, वीडियो को पूरा शुरू से लास्ट तक देखिए, और वीडियो ज़रा भी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल पर ऐसी बहुत सारी यूजफुल वीडियोज़ मिलती हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ऐसी यूजफुल वीडियो हमेशा देखते रहने के लिए। और कोई भी क्वेरी या डाउट रहती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। सो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं और साबूदाना पापड़ बनाना शुरू करते हैं। सो गाइस, मैंने एक कटोरी में साबूदाना लिया हुआ है। साबुत साबूदाना आप छोटे वाले भी ले सकते हो या फिर थोड़े बड़े जो होते हैं उन्हें भी ले सकते हो। तो एक कटोरी से मैंने मेजर कर लिया है। पापड़ बनाते समय अगर आप मेजर करके पापड़ बनाते हो तो पापड़ कभी भी ख़राब नहीं होते हैं, बिल्कुल परफेक्ट बनते हैं। तो एक कटोरी साबूदाना मैंने लिया था, उसको मैंने बड़े बोल में डाल दिया है और इसको दो तीन बार मैं पानी से अच्छे से वॉश कर लूँगी ताकि इसमें जो भी डस्ट है, जो भी गंदगी है, बिल्कुल अच्छे से निकल जाए।
तो दो तीन बार इसको।
अच्छे से धुलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि इसकी सारी गंदगी निकल जाए और साबूदाना के जो पापड़ है बिल्कुल साफ़ बने, बिल्कुल सफ़ेद बने। तो एक बार मैंने वॉश कर लिया है, एक दो बार मैं इसको और ज़्यादा और वॉश कर लेती हूँ ताकि ये बिल्कुल क्लीन हो जाए। उसके बाद सारा पानी मैंने इसका निथार दिया है। पानी निथारने के बाद अब हम इसको भिगोएंगे कम से कम दो से तीन घंटे के लिए। और आप चाहें तो इसको रात भर के लिए भी भिगो सकते हो। थोड़ा सा पानी और था इसमें तो वो भी मैंने निकाल दिया है, क्योंकि जब हम छानते हैं थोड़ा सा नीचे पानी रह जाता है, तो नीचे का भी पानी निकाल दिया, थोड़ा सा पानी फिर भी रह गया है यहाँ पे। तो अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डालकर इसको मैं भिगो दूँगी। तो यहाँ पर थोड़ा बहुत पानी पहले से है। उसके बाद यहाँ पर मैं आधा कटोरी पानी और इसमें डाल दूँगी और इसको ढक करके मैं दो से तीन घंटे के लिए भिगो दूँगी। वैसे चाहे तो गर्म पानी डाल दीजिए, अगर आपको बहुत ज़्यादा जल्दी भिगोना है तो। तो आप इसको गर्म पानी इसमें आधा कटोरी डाल दीजिए, बहुत जल्दी से एक घंटे में फूल जाएगा। तो मैंने इसको दो घंटे के लिए भिगो दिया था। तो मैंने यहाँ पर आधा कटोरी से थोड़ा सा कम पानी इसमें डाला है। तो अब मैं इसको दो घंटे के लिए ढक दूँगी ताकि ये बिल्कुल अच्छे से फूल जाए। आप इसको रात भर के लिए ढक सकते हो, रात भर के लिए ढकते हो तो ये और ज़्यादा अच्छे से फूलता है और इसके दाने बिल्कुल निखर के आते हैं। तो मेरे पास टाइम कम था, मैं सुबह में ये प्रिपेयर कर रही हूँ, तो इसीलिए मैंने सिर्फ इसको दो घंटे के लिए भिगोया था। दो घंटे में ये फूल गया है, आप देख सकते हो। तो अभी मैं थोड़ा इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ ताकि सारे दाने अलग-अलग हो जाएं।
और साबूदाना भिगोते समय ही आपको इसमें थोड़ा सा नमक डाल देना है स्वाद अनुसार। तो आप देख सकते हो ये बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, बट मैंने इसमें नमक नहीं डाला था तो मैं अभी इसमें थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ। चौथाई चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैं इसमें नमक डाल देती हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, ज़्यादा नमक नहीं डालना है। भिगोते समय डाल देते हो तो ये अच्छे से ऑब्जर्व हो जाता है इसमें। अगर आप ये साबूदाना पापड़ व्रत के लिए बना रहे हो तो आप इसमें फलाहारी वाला नमक डाल सकते हो या फिर बिना नमक के भी बना सकते हो। नमक डालने के बाद हम इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये हमारा तैयार हो चुका है साबूदाना पापड़ बनाने के लिए।
सकते हो।
तो पापड़ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर प्लास्टिक के ढक्कन लिए हुए हैं। अक्सर घर में जो डब्बे होते हैं प्लास्टिक के, उन्हीं के ढक्कन मैंने यहाँ पर ले लिए हैं। आप देख सकते हो इस तरह से ये सरफेस इसका नीचे का प्लेन है, तो ऐसा ही ढक्कन हमें लेना है या फिर आप इस तरह से स्टील की प्लेट्स ले सकते हो। तो यहाँ पर मैं दूसरा मेथड बता रही हूँ। इसके अलावा चूड़ी से बनने वाला साबूदाना पापड़ का भी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, तो आपको वो वीडियो का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देख लीजिएगा। तो मैंने साबूदाना के दो पा, पापड़ की रेसिपी ऑलरेडी शेयर कर रखी है, यहाँ पर मैं तीसरा मेथड आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सब में मैं थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा लूँगी, इसको ऑयल लगाकर ग्रीस कर लूँगी। हम यहाँ पर झटपट भाप से बनने वाला साबूदाना पापड़ की रेसिपी प्रिपेयर कर रहे हैं। तो I hope कि वीडियो अच्छा लग रहा है, तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। तो प्लास्टिक का ढक्कन अगर आपके पास है तो वो ले सकते हो, प्लेट है तो प्लेट ले सकते हो। अगर आप बड़ी प्लेट में बनाना चाहते हो तो इसी तरह से आप बड़ी प्लेट में भी इसको फिल करके बना सकते हो। तो ये मैंने ढक्कन में तेल थोड़ा ज़्यादा लगा दिया था। इसमें आपको साबूदाना डाल देना है, डालकर आपको ढक्कनों में फिल कर देना। पूरा ढक्कन आपको नहीं भरना, बस एक पतली सी लेयर आपको लगानी, जैसे एक एक दाने हम साबूदाने के डालते हैं, बस वैसे एक एक दाने पड़े होने चाहिए और गैप नहीं होना चाहिए। अगर गैप है तो वहाँ पर आप साबूदाना डाल दीजिए ताकि उसमें गैप ना रहे, क्योंकि गैप वाले जो पापड़ होते हैं वो टूट जाते हैं। तो अभी इसमें गैप है तो मैं इसको साबूदाना डाल के फिल कर दूँगी। तो मैं थोड़ा जल्दी में बना रही हूँ, लेकिन आप इसको दो तीन घंटे के लिए अच्छे से भिगो देते हो तो ये बिल्कुल भरभरे से हो जाते हैं, अलग अलग एक एक दाने होते हैं। तो मैंने सारे प्लेट्स भर लिए हैं। उसके बाद मैंने एक बर्तन में एक पतीले में पानी रख दिया था जो कि उबल रहा है, भाप बहुत अच्छी बन रही है। उस पर मैंने ये छेद वाली जो थाली है वो हम रख देंगे। आपके पास स्टीमर है तो आप स्टीमर का यूज कर सकते हो। तो उसमें हम ये सारे ढक्कन लगा देंगे। तो सिर्फ एक ही लेयर भरना है आपको, बहुत ज़्यादा साबूदाना नहीं डालना, वरना पापड़ बहुत ज़्यादा मोटे मोटे हो जाएंगे। तो अब इसमें जो प्लेट्स है वो उसको हम आराम से अरेंज करेंगे, टेढ़े नहीं होनी चाहिए प्लेट, सीधी होनी चाहिए। इस तरह जितनी प्लेट आराम से आ जाती है उतना आपको रख देना। उसके बाद हम ढक्कन से इसको ढक देंगे। सिर्फ डेढ़ से दो मिनट हम इसको पकाएंगे और डेढ़ दो मिनट बाद ये अच्छे से पक जाता है। बीच में चाहें तो आप चेक भी कर सकते हो। तो गाइज आप देख सकते हो पापड़ पक चुका है और थोड़ा सा ये ओवर कुक हो गया है। थोड़ा सा कम पकाना है ताकि इसमें जो सफ़ेद सफ़ेद दाने हैं वे दिखते रहें, हल्के से सफ़ेद दाने दिखते रहें। तो ये ट्रांसपेरेंट हो गया है। इसके पकने की पहचान ये है गाइज कि जब साबूदाना ट्रांसपेरेंट हो जाए तब आप समझ लीजिए कि पक चुका है। तो बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट भी नहीं रखना है, थोड़ा सा वो ट्रांसपेरेंट हो जाए। मैं सेकंड बैच आपको पका के दिखा रही हूँ।
सेकेंड बैच में आपको
फिर से पका के दिखा देती हूँ। तो ढक्कन को अच्छे से रखना है, टेढ़ा नहीं रखना है। इसको मैं फिर से ढक दूँगी।
और डेढ़ से दो मिनट बाद मैंने देखा तो आप देख सकते हो ये साबूदाना का पापड़ पक चुका है, क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट हो चुका है। आप देख सकते हो ऊपर से ट्रांसपेरेंट हो गया है और अंदर से इसके दाने थोड़े से सफ़ेद दिख रहे हैं। तो आप देख सकते हो ये साबूदाना पापड़ हमें इस तरह से पका लेना है। अगर आप चूड़ियों की हेल्प से बनाना चाहते हो तो किसी प्लेट में ऑयल लगाकर चूड़ियाँ रख दीजिए। चूड़ियों में आप साबूदाने भर दीजिए और ढक के इसी तरह से सेम प्रोसेस से वो पका सकते हो और किसी स्पैचुला की हेल्प से आप उसको निकाल सकते हो। तो आप देख सकते हो ये पापड़ हमारा बन चुका है और थाली में मैंने तेल लगा लिया और इसमें मैं थाली में पलट के आपको दिखा रही हूँ। इसी तरह से आप पन्नी में, पन्नी पर ऑयल लगाकर भी इसको पापड़ों को डाल सकते हो, बिल्कुल अच्छे से सूख जाएंगे। तो इसमें तीन ही पापड़ आए हैं, बाकी की मैं आपको पॉलीथीन पर डाल के दिखाती हूँ। पॉलीथीन पर मैंने ऑयल लगा रखा है, ऐसे ग्रीस कर दीजिए, क्योंकि ऐसे आप पापड़ डाल देते हो तो पापड़ चिपक जाते हैं पन्नी पे, तो कई बार निकालने में टूट जाते हैं। तो आप देख सकते हो बहुत ईजिली ये रिमूव हो रहा है। अगर पापड़ रिमूव होने में दिक्कत होती है तो आपको कोई चाकू ले लेना, चाकू की हेल्प से जो किनारे हैं उन्हें आपको निकाल देना है और आराम से आपको पापड़ों को निकाल कर फैलाना है, जल्दीबाजी नहीं करनी है। तो हल्का सा इनको ठंडा हो जाने देना है एक दो मिनट के लिए, तब आपको निकालना है। तो ये देखिए बहुत आराम से ये निकल जाते हैं। अब इस तरह से साबूदाना पापड़ को बनाकर आपको दो दिन तीन दिन के लिए खूब अच्छे से धूप दिखा लेनी है। इससे पापड़ बिल्कुल अच्छे से सूख जाएंगे और आप इनको साल भर के लिए स्टोर कर सकते हो। सो गाइस पापड़ हमारे सूख चुके हैं, आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है ये देखने में, बिल्कुल साबुत पापड़ हमारे तैयार हो चुके हैं। सो गाइस आप देख सकते हो हमारे भाप वाले साबूदाना पापड़ यानी कि steamed sabudana papad बनकर तैयार हैं। तो इस तरह से आप भी बनाकर सुखाकर स्टोर कर सकते हो साल भर के लिए। वीडियो जरा भी अच्छी लग रही है तो लाइक कर दें, नहीं पसंद आई तो डिसलाइक भी कर सकते हो। तो कुछ पापड़ मैं आपको फ्राई करके दिखा देती हूँ। तो गाइस कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है, तो मैं मस्टर्ड ऑयल में इसको फ्राई कर रही हूँ। आप किसी भी ऑयल में फ्राई कर सकते हो जो आप खाते हो। तो इस तरह से मैंने साबूदाना पापड़ डाल दिया और इसको जल्दी जल्दी से पलटना है ताकि ये सीधा रहे, क्योंकि अगर हम ऐसे ही डाल देते हैं तो पापड़ टेढ़ा हो जाता है और अच्छे से नहीं पकता। तो इसको बार बार पलटते रहें, उलटते पलटते हुए इसको पकाएंगे तो आप देख सकते हो कितना अच्छे से पापड़ सीधे सीधे हैं और बहुत अच्छे से फूल रहे हैं, सारे दाने बिल्कुल अच्छे से फूल रहे हैं। तो पापड़ों को बहुत अच्छे से धूप में सुखाना ज़रूरी है, दो तीन दिन तक अच्छी धूप दिखानी ज़रूरी है, तब आप इसको स्टोर करें। तो एक और मैं आपको फ्राई करके दिखा देती हूँ। सो गाइस पापड़ों को मैंने फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हो कितने बड़े बड़े साइज़ में ये हो रहे हैं। जितना पापड़ का सूखने के बाद साइज़ था, उस फ्राई करने के बाद उससे तीन गुना ज़्यादा बड़े पापड़ ये हो रहे हैं। सो I hope कि आपको हमारी ये साबूदाना पापड़ बनाने की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, नहीं पसंद आती है वीडियो तो डिसलाइक भी कर सकते हो। कोई भी क्वेरी या डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो, हम उसको रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा नहीं अच्छा लगा, जो भी आपका एक्सपीरियंस रहा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो साइज़ आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ट्रिपल साइज़ में ये पापड़ फूलने के बाद, फ्राई करने के बाद हो जाते हैं। एक मैं पापड़ आपको तोड़ के दिखा दे रही हूँ।
आप देख सकते हो पापड़ कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हुए हैं, बहुत ही सॉफ्ट बने हुए हैं। सो गाइस I hope कि वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe ज़रूर करें। मेरे चैनल पर और भी पापड़ की अच्छी अच्छी रेसिपीज हैं। मेरे चैनल पर उनकी प्लेलिस्ट है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूँगी, वहाँ से देख सकते हो। So thanks watching, take care, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।